Welcome back to my YouTube channel, myself Arnav. यार
आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं CGC
Chandigarh group of colleges Jhanjeri के बारे में, सारी चीज़ों के बारे में आज हम बात करेंगे। क्या ये वर्थ it है, क्या तुम्हें यहाँ एडमिशन लेना चाहिए या क्या तुम्हें यहाँ एडमिशन नहीं लेना चाहिए। एक से एक जो भी एक कॉलेज के बारे में सारी चीज़ें होती है वो हम सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे। यहाँ पे तुम्हें की पॉइंट्स भी दिख रहे होंगे जिन जिन चीज़ों के बारे में आज हम बात करने वाले हैं। तो स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। 2012 में तुम्हारा ये कॉलेज एस्टैब्लिश हुआ था। 50 एकड़ का तुम्हें ये जंजेरी मोहाली पंजाब में कॉलेज देखने को मिल जाता है और काफ़ी अच्छी जगह तुम्हें देखने को मिल जाती है 50 एकड़ की।
प्राइवेट कॉलेज है तुम्हारा, बट नैक की ए प्लस रैंकिंग देखने को मिल जाती है।
3.64 आउट ऑफ 4 और इंटरनेशनली रिकग्नाइज्ड कॉलेज है by UGC government of India. ठीक है, तो ऐसा कुछ नहीं है कि प्राइवेट कॉलेज है तो बेकार है, सब कुछ ये प्रॉपर है, रिकग्नाइज्ड वगैरह। ठीक है, सारी चीज़ों में देखने को मिल जाती है। देखते हैं यार इस कॉलेज का छोटा सा कैंपस टूर तुम्हें टूर अच्छा देखने को मिला होगा। और अब स्टार्ट करते हैं बाकी अपने पैकेजेस के साथ। तो तुम्हें यहाँ पे एवरेज पैकेज 6 से सात, साढ़े सात लाख के रेंज में देखने को मिल जाता है, जो काफ़ी डिसेंट तुम्हें देखने को, काफ़ी सारे कोर्सेज भी प्रोवाइड करते हैं। ठीक है, जैसे कि तुम्हारा इंजीनियरिंग हो गया, जर्नलिज्म हो गया, मास कम्युनिकेशन हो गया, पैरामेडिकल साइंस हो गया, commerce, computer application, fashion designing और तुम्हारा pharmacy, business management and law. ठीक है, ये सारे कोर्सेज तुम्हें देखने को मिलते हैं इन कॉलेज के अंदर। अब बात करें प्लेसमेंट इन्फॉर्मेशन की, तो एवरेज पैकेज तुम्हें 6 से साढ़े छः लाख के बीच में देखने को मिल जाता है और हाईएस्ट अगर मैं स्टाइपेंड की बात करूँ तो वो तुम्हें 1 लाख पर मंथ देखने को मिला है। जी हाँ, अब
अब बात करें हाईएस्ट प्लेसमेंट की तो 45.5 लाख की प्लेसमेंट देखने को मिल जाती है।
ठीक है, तो बीटेक सीएससी का जो स्टूडेंट था जो हमें अमेजोन में प्लेस्ड होता हुआ दिखा है, तो काफ़ी अच्छी प्लेसमेंट मैं कहूँगा, काफ़ी डिसेंट प्लेसमेंट मैं कहूँगा तुम्हें। यहाँ का जो डेवलपमेंट सेल है, करियर डेवलपमेंट सेल, वो काफ़ी अच्छा है और काफ़ी एक्टिव है, तो तुम्हें अपॉर्चुनिटीज़ डेफिनेटली देखने को मिलेगी।
प्लेसमेंट के लिए स्टूडेंट को सीसीपीडी क्लासेस प्रोवाइड की जाती है। इसमें स्टूडेंट के लिए soft skill, aptitude, advance technical training provide की जाती है, जिससे कि वो प्लेसमेंट में अच्छे से परफॉर्म कर पाते हैं।
बात करूँ यहाँ पे स्कॉलरशिप की, तो तुम्हें यहाँ पे स्कॉलरशिप भी देखने को मिल जाती है। इनका जोश एग्जाम होता है जिसके थ्रू तुम्हें यहाँ पे स्कॉलरशिप देखने को मिलती है। अप टू 12 कोर्सेज में जो अंडर ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट को मिलाकर है तुम्हें 100% स्कॉलरशिप तक देखने को मिलेगी। अब यहाँ पे तुम्हारे को रेंज दिख रही होगी कि तुम्हारे कितने पॉइंट्स आएंगे और उस हिसाब से तुम्हें कितनी स्कॉलरशिप मिलेगी। अगर तुम्हारे 93 एंड अबव है तो तुम्हें 100% स्कॉलरशिप देखने को मिलती है।
जी हाँ, और यहाँ पे अगर तुमने स्टेज टू में एग्जाम दिए जो अभी जुलाई 2024 से लेकर सितंबर 2024 तक चलेगा और उसमें तुम्हारी 93 एंड अबव है तो तुम्हें 90% स्कॉलरशिप देखने को मिलती है। काफ़ी ज़्यादा अच्छी स्कॉलरशिप तुम्हें यहाँ देखने को मिल जाती है, ठीक है। बाकी काफ़ी अफोर्डेबल फीस रहती है इसकी एज़ कंपेयर टू बाकी प्राइवेट कॉलेजेस। और अगर मैं बात करूँ तो मैं काफ़ी इंटरनेशनल अपॉर्चुनिटीज़ भी प्रोवाइड करता है, क्योंकि इस कॉलेज में तुम्हें सेमेस्टर एक्सचेंज प्रोग्राम देखने को मिलता है, जिससे इनकी जो कॉलेज में तुम्हें बाहर की यूनिवर्सिटी से टाई अप्स है, जैसे ये जो पाँच छः यूनिवर्सिटी तुम्हें दिख रही होगी, इन सबके साथ इनका टाई अप है, तो इस वजह से तुम्हें एक इंटर्नशिप एक्सचेंज प्रोग्राम और स्टूडेंट एक्सचेंज प्रोग्राम देखने को मिलता है। यानी कि अगर कोई स्टूडेंट सिक्स सेमेस्टर में है और वो अपना सेमेस्टर एक्सचेंज करना चाहता है किसी भी फॉरेन यूनिवर्सिटी में जो अवेलेबल है, जिनका टाई अप है इनके साथ, तो उसमें वो बिना किसी फीस पे करे इसमें कर सकता है चेंज, ठीक है। तो ये काफ़ी एक अच्छी पॉइंट मेरे को लगा कि अगर तुम्हें सिक्स सेमेस्टर के बाद चेंज करनी है तो तुम कर सकते हो। अब यहाँ पे फीस तुम्हें काफ़ी कम देखने को मिलती है, हाई क्वालिटी एजुकेशन देखने को मिलती है, इसलिए तुम्हारे इंटरनेशनल स्टूडेंट्स जो है यहाँ पे आना पसंद करते हैं। बाकी अगर तुम्हारे पास बिहार क्रेडिट कार्ड स्कीम और West Bengal credit card scheme है, तब भी तुम्हें यहाँ पर लोन काफ़ी इजीली मिल जाएगा। और उसकी थोड़ी थोड़ी डिटेल तुम्हें यहाँ पे स्क्रीन पे दिख रही होगी। बिहार क्रेडिट कार्ड स्कीम और वेस्ट बंगाल क्रेडिट कार्ड स्कीम की सारी डिटेल तुम्हें अपने स्क्रीन पे दिख रही होगी। इसको तुम पॉज कर कर एक बार पढ़ सकते हो और ये काफ़ी हेल्पफुल होगा अगर तुम दोनों में, तुम्हारे पास कुछ भी इन दोनों में से है। बात करें यहाँ के इवेंट्स की, तो काफ़ी ज़्यादा कल्चरल इवेंट्स तुम्हें देखने को मिल जाएंगे, जैसे तुम्हारा बसंत उत्सव हो गया, तुम्हारा लोहड़ी सेलिब्रेशन हो गया, तुम्हारा दिवाली मेला, तीज मेला, टेक फेस्ट, placement डे और तुम्हारा convocation day, annual welcome celebration, तोसो के नाम से ये जाना जाता है। और उसके अलावा तुम्हारा फैशन शो तुम्हें देखने को मिलेगा जिसका हमारा नाम होता है मिराकी। ये सारे काफ़ी इवेंट्स वगैरह तुम्हें देखने को मिलेंगे, जिससे तुम्हारी जो कॉलेज में लाइफ है वो काफ़ी हैपनिंग सी रहेगी। बात करें यहाँ पे आप एडमिशन कैसे ले सकते हैं, तो यहाँ पे तुम्हें सीजीसी का जोश एग्जाम देना पड़ेगा, जिससे तुम्हें स्कॉलरशिप के लिए एलिजिबिलिटी मिल जाएगी। बाकी अगर तुम्हारा क्राइटेरिया जो है उसमें तुम्हारा फिफ्टी परसेंट मार्क्स होने चाहिए एटलीस्ट इस कॉलेज में एडमिशन लेने के लिए, ठीक है। बाकी ऑनलाइन ऑफलाइन तुम्हें दोनों मिल जाएंगे और डायरेक्ट एडमिशन तुम्हें यहाँ कॉलेज में देखने को मिल जाएगा। सिर्फ स्कॉलरशिप के लिए तुम्हें सीजीसी का जोश एग्जाम देना पड़ेगा। हॉस्टल फीस की अगर मैं बात करूँ तो तुम्हें एक लाख दस हज़ार का नॉन एसी फीस का हॉस्टल देखने को मिल जाता है और एक लाख पैंतीस हज़ार का एसी वाला रूम देखने को मिल जाता है, इंक्लूडिंग वाईफाई, लॉन्ड्री और फूड सर्विसेज। ये सारी चीज़ें इंक्लूडेड तुम्हें एक लाख पैंतीस हज़ार का हॉस्टल देखने को मिल जाता है विद एसी। सो यार यही था एक detail review about CGC Jhanjeri. अगर तुम्हें कोई भी डाउट है तो मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया, तुम उनसे जाकर पूछ सकते हो, वो तुम्हारी पूरी पूरी हेल्प करा देंगे, ठीक है। बाकी मिलता हूँ अपनी नेक्स्ट वीडियो में।